मेहमान यहाँ पर हैं, अमिताभ सिन्हा जी हमारे साथ जुड़े, वरिष्ठ वकील हैं सुप्रीम कोर्ट में। एक एक करके, क्योंकि लगातार आप लोग बने हुए हैं। महामंडलेश्वर मातेंद्र पुरी जी, आपसे मैं शुरुआत करना चाहती हूँ, जिसके बाद मैं अन्य मेहमानों के पास जाऊंगी। देखिए, आज वो दिन है जब सबको सिर झुकाकर सुप्रीम कोर्ट के फैसले का सम्मान करना है, एक दूसरे का हाथ नहीं छोड़ना है, ये समझना है कि किसी की जीत किसी की हार नहीं है, देश के लिए बड़ा है।
भारत देश नहीं संदेश है, और यह संदेश व्यक्त होता रहा है सदियों से। यह पुण्यभूमि है, तपोभूमि है, और भारत केवल पर्वतमालाओं, नदियों, सड़कों का नाम नहीं है, बल्कि उन 130 करोड़ नागरिकों के भाव के हृदय में जो विश्व बंधुत्व की भावना है और सर्वे भवन्तु सुखिनः सर्वे सन्तु निरामया का जो उद्घोष है, उसका नाम भारत है। और मैं समझता हूँ कि आज जो सद्भाव की पूरे देश में वातावरण दिखाई दे रहा है, यह पुनर्प्रतिष्ठा होगी भारत के संदेश की, भारत के मूल संदेश की। भारत में और विश्व में इस निर्णय का सर्वत्र स्वागत होगा।
जी अमिताभ जी, मैं आज एक सुप्रीम कोर्ट के लॉयर के तौर पर आपसे बात कर रही हूं। आज पांच जजेस का ये फैसला आने वाला है, जो तय प्रक्रिया है, अगर फाइव जीरो हो जाता है तब तो खैर कोई बात नहीं है, तमाम बातें कही जाती हैं। क्या किसी डिसेंट नोट की अगर इसमें बनती है जगह तो उसको भी पढ़ा जाएगा? क्या होगी पूरी प्रक्रिया?
सबसे पहली चीज अंजना जी कि आज का जो ऐतिहासिक दिन है वो ना सिर्फ ऐतिहासिक दिन भारतीय इतिहास और जो सांस्कृतिक इतिहास है भारत का उसके लिए है, बल्कि न्यायपालिका के लिए भी एक बहुत ही ऐतिहासिक दिन है, क्योंकि आमतौर पर शनिवार जो अवकाश का दिन होता है सुप्रीम कोर्ट के लिए, आज के दिन इसी संवेदनशीलता को ध्यान में रखते हुए खास करके इसका जो दिन तय हुआ है कि चीज़ों को सही तरीके से नियंत्रण में रखा जाए, भावनाओं को और व्यवस्थाओं को। देखिए, जो सुप्रीम कोर्ट में जजेस की परफॉर्मेंस है या उनकी जो वर्डिक्ट है, जो उनका उनका जो फैसला आने वाला है, वो तो वो तो बहुत ही ज़्यादा।
जी एक सेकंड आप।